यार अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि एक हम अनवांटेड जो Facebook page होता है उसको परमानेंटली अपने मोबाइल से कैसे डिलीट करें। तो दोस्तों उसके पास यार मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि हम एक डिलीट किए हुए Facebook page को कैसे वापस रिकवर कर सकते हैं। हालांकि उस वीडियो में मैंने बताया था कि फेसबुक के अकाउंट सेटिंग्स में कर सकते हैं, लेकिन उन लोगों को शायद समझ में नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इसी से रिलेटेड होने वाला है कि एक Facebook page को जो आप डिलीट कर चुके हैं, जिसके ऊपर काम नहीं कर रहे, गलती से आपसे डिलीट हो गया, उसको ईजिली रिकवर कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों दूसरी चीज इसमें दोस्तों होता क्या है, सब नए नए जैसे Facebook page बना लेते हैं Facebook profile को कन्वर्ट करके। दोस्तों जैसे ही पेज बनाया स्टार्ट कर देते हैं उसके ऊपर रील्स अपलोड करना, वीडियोस अपलोड करना, और फिर बाद में उनके ऊपर व्यूज नहीं आते और ना ही कोई रील वायरल होती है और ना ही कोई वीडियो पे अच्छे खासे व्यूज आते हैं, क्योंकि उन लोगों को ये चीज पता ही नहीं होता कि फेसबुक जो आपकी प्रोफाइल है उसको रिकमेंड कर रहा है कि नहीं। क्योंकि आपको भी इस चीज का पता होगा, जब तक फेसबुक आपकी प्रोफाइल को ही रिकमेंड नहीं करेगा तो आपका facebook page को कहां से RECOMMENDATION मिलेगी, क्योंकि यार Facebook page Facebook profile से ही बनता है।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ा।
तो इस वीडियो में आप लोगों को बिल्कुल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं कि आप अपनी Facebook profile का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि फेसबुक उसको आगे रिकमेंड कर रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर वो रिकमेंड होगी तो आपका facebook page भी रिकमेंड होगा, और facebook page ज़्यादा रिकमेंड होगा तो दोस्तों आपके जो वीडियोज है, रील्स, उनकी रीच ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे बिना टाइम वेस्ट किए। मैं ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं अपनी Facebook profile पे ओपन करता हूँ, यहाँ पे आप राइट साइड में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा थ्री डॉट का, जस्ट सिंपल इस पर क्लिक करिए। और अब थोड़ा सा चलते हैं इस साइड में, ये देखिए इस सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, Facebook profile की सेटिंग की बात कर रहा हूं मैं। इसमें फ्रेंड्स वैसे तो बहुत सारे ऑप्शन है, आप देख सकते हो, पर्सनल डिटेल, पासवर्ड, पेमेंट्स, इस तरीके से, लेकिन आज मैं उसी के बारे में बात कर रहा हूं कि हम अपने डिलीट किए हुए Facebook page को कैसे रिकवर कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा पेजेस का, जस्ट सिंपल इस पर क्लिक करिए, यहाँ आपको पूरा शो कर देगा जो भी आपने Facebook page डिलीट किए थे आपसे गलती से हो गए। जैसे मान लो ये एक पेज है, यहाँ पे ये डिलीट में दिखा रहा है, इस पे लिख रहा है reactivate your pages, just simple इस पे व्यू पे क्लिक करेंगे और ये देखिए फ्रेंड्स, आप बड़ी इजीली यहाँ से इसको रीएक्टिवेट कर सकते हो, लेकिन कर वही सकते हो तीस दिन के अंदर। अगर तीस दिन पहले आपने ये डिलीट किया है तो तीस दिन के बाद फिर नहीं कर पाओगे आप इसको रिकवर। ये है, इसमें क्लियरली साफ दिखा रहा है थर्टी डेज लेफ्ट। और अब चलते हैं दोस्तों बैक। अब मैं बताता हूँ आप अपनी Facebook profile का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हो। Review your profile recommendation status, ये आप लोगों को बहुत ईजिली दिख रहा होगा यहाँ से। ये चीजें आपको देखनी बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे व्यू पे क्लिक करते हैं, ये देखिए ऊपर ही ऊपर प्रोफाइल RECOMMENDATION. यार जब तक आपकी प्रोफाइल ही रिकमेंड नहीं करेगा फेसबुक तो आपका Facebook page कहाँ से रिकमेंड होगा। ये देखिए इसमें दिख रहा है साफ साफ रिकमेंडेबल, इसके नीचे कंटेंट इज रिकमेंडेबल और प्रोफाइल हैज नो वायलेशन, साफ क्लियरली देख सकते हो। ये दोनों चीज अगर इस तरीके से आपके Facebook profile में दिखाई देगी तो दोस्तों समझ लेना आपकी फेसबुक जो है आपकी प्रोफाइल को रिकमेंड कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई वायलेशंस ब्रेक नहीं हो रहे। और अगर इनमें से एक भी अगर कुछ गड़बड़ इस तरीके से दिखा रहा है यहाँ पे, तो फ्रेंड्स ये देख लेना, सही बता रहा हूँ, आपकी फेसबुक ना प्रोफाइल को रिकमेंड कर रहा है और ना ही प्रोफाइल ही रिकमेंड नहीं होगी तो यार Facebook page भी रिकमेंड नहीं होगा। ये चीजें आपको टाइम टू टाइम जाके दोस्तों हमेशा आप चेक करते रहना, अगर सही में आपको Facebook page पे कुछ ग्रो करना है या Facebook profile पे करना है, क्योंकि यार पेज भी हमेशा एक प्रोफाइल से ही कन्वर्ट होके बनता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
ये चीजें होती बहुत छोटी-छोटी है, लेकिन लॉन्ग टर्म अगर आपको अपने Facebook page को ग्रो करना है या प्रोफाइल को करना है और उस पर कुछ अर्न करना है, तो ये चीजें हमेशा आपको पता रहनी चाहिए कि आपकी Facebook profile रिकमेंड हो रही है कि नहीं, Facebook page रिकमेंड हो रहा है कि नहीं, आप कोई जो फेसबुक की कम्युनिटी गाइडलाइंस है उसको वॉयलेट तो नहीं कर रहे हो। अगर आप यार इस तरीके से रील्स डालते रहोगे, वीडियोस डालते रहोगे, मेहनत करते रहोगे और आपको यही नहीं पता होगा कि आपकी जो Facebook profile है उसके ऊपर उसको फेसबुक रिकमेंड कर रहा है कि नहीं, उसके ऊपर जो कोई फेसबुक की गाइडलाइंस है उसको आप वॉयलेट तो नहीं कर रहे। यार आप चाहे कितने ही रील्स अपलोड कर लो, कितने ही वीडियोज अपलोड कर लो, अगर वहां पे ये प्रॉब्लम है और आप लोगों को नहीं पता तो एट लास्ट सही बता रहा हूं, चाहे आप इसका मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया पे पूरा कर लोगे दोस्तों, और फिर बाद में आपको कुछ भी अर्न करने को नहीं मिलेगा क्योंकि आपने इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया। ये चीज़ें बहुत छोटी-छोटी होती है, मैंने आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दी। इनको प्लीज़ बीच-बीच में जाके गैप में चेक करते रहा करो कि आपकी Facebook profile रिकमेंड हो रही है कि नहीं, कोई रूल्स को तो ब्रेक नहीं कर रही जो फेसबुक का है, कोई कम्युनिटी वायलेशंस तो नहीं कर रही, इस तरीके से। सेम इसी तरीके से आप अपने Facebook page में भी जाके देख सकते हो दोस्तों। अगर इन चीज़ों पे आप ध्यान रखोगे तो सही बता रहा हूँ, ट्रस्ट मी, लॉन्ग टर्म अगर आपको अपने Facebook page को ग्रो करना है और उससे कुछ अर्न करना है तो ये चीज़ें आप सभी को पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे चैनल पे हमेशा अच्छे अच्छे कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट।